हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग प्रीवियस वीडियो लेक्चर में बात किए हुए थे Thyristor Specifications and ratings में वोल्टेज रेटिंग्स के बारे में। हम लोग उसके फर्दर जो है नेक्स्ट जो हमारा रेटिंग था, voltage rating, current rating, power rating, temperature rating, turn on time, turn off time specifications, उसके बारे में डिटेल्स हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। Now next one is the current rating. Current rating कोई भी थायरिस्टर का, ओके, या कोई भी डिवाइस का बोल सकते हो, जो Current रेटिंग होता है that is determined by the allowable temperature. Okay, then in the case of thyristor, अगर हम लोग Thyristor का बात करें तो उसमें जो Current रेटिंग हम लोग यहाँ पे डिटरमाइन करेंगे that is determined by the junction temperature of the thyristor. Okay, thyristor के जंक्शन टेम्परेचर के द्वारा हम लोग डिटरमाइन जो अलाउ कर रहा है Thyristor हमारा, यानी कि जो भी वैल्यू होगा हमारा वैल्यू ऑफ the Current, अगर हमारा, अगर हमारा Current का वैल्यू जो है higher than their current rating हो गया, in that case their rated value जो भी है उससे अगर ज़्यादा हो गया तो जंक्शन टेम्परेचर से ज़्यादा हमारा जो है अलाउेबल जो भी टेम्परेचर था उससे ज़्यादा हमारा टेम्परेचर हो जाएगा। ऑफ कोर्स अगर Current ज़्यादा हुआ तो Current के कॉरेस्पॉन्डिंग जो हीटिंग इफेक्ट ज़्यादा होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा, और टेम्परेचर ज़्यादा हुआ जंक्शन टेम्परेचर में तो वो Thyristor को क्या कर सकता है, डैमेज कर सकता है। ओके, इसीलिए हम लोग यहाँ पे ये जानना बहुत ज़रूरी है, बहुत आवश्यक है कि जो भी Current चॉइस है, Current रेटिंग है, ओके, वो हम लोग जो है आ, अलाउेबल जंक्शन टेम्परेचर के कॉरेस्पॉन्डिंग डिटरमाइन करते हैं। नाउ हम लोग डिफरेंट Current रेटिंग देख रहे हैं, जिसमें हमारे पास फर्स्ट जो है वो है average on state current. Average on state current है ना। एवरेज ऑन स्टेट Current में हम लोग जो है, जो है इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको जो हम लोग संबोधन देते हैं या रिप्रेजेंट करते हैं I T A V, average, T for on state, I for current, है ना। तो हम लोग जानते हैं ऑन स्टेट के कंडीशन में जो है वोल्टेज ड्रॉप जो होता है बहुत कम होता है। Since the voltage drop across the thyristor is low, तो Thyristor के अक्रॉस जो है वोल्टेज ड्रॉप क्या है, कम है। तो यही कारण है कि हम लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं कि जो पावर लॉस हो रहा है during the on state condition, okay, power loss वो कौन डिटरमाइन करेगा, वो डिटरमाइन करेगा हमारा ऑन स्टेट में जो Current है एंड their average value. यानी कि जब Thyristor ऑन हो रहा है तो उस कंडीशन में जो Current फ्लो कर रहा है उसका एवरेज वैल्यू ही डिटरमाइन करेगा power loss in the thyristor, है ना।
अब अगर हम यहाँ पे बात करें for the same average current, अगर I T A V का वैल्यू जो है वो क्या है, सेम, और कंडक्शन पीरियड जो है मान लेते हैं, ओके, ये हमारा conduction period this one, okay. अगर कंडक्शन पीरियड जितना देर कंडक्ट हो रहा है, ओके, अगर हम लोग Thyristor के केस में बात करें, ओके, तो Thyristor के केस में जो है Current इस तरह से राइज कर रहा है, कंडक्शन पीरियड ये है, तो कंडक्शन पीरियड अगर डिफरेंट हुआ, ओके, तो अगर कंडक्शन पीरियड यानी कि अगर टी है हमारा, आप देख सकते हैं स्विचिंग कैरेक्टरिस्टिक्स में, तो एवरेज वैल्यू क्या होता है, एवरेज वैल्यू होता है maximum value divided by the conduction period. अगर कंडक्शन पीरियड बढ़ जाएगा तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो है एवरेज Current भी हमारा घटेगा। लेकिन हम बात यहाँ क्या कर रहे हैं, अगर एवरेज Current हमारा average on state current same हुआ, okay, then for the different conduction period, okay, for the different conduction period maximum current भी हमारा डिफरेंट हो जाएगा। नहीं, अगर ये सेम है तो, अगर ये, अगर मैक्सिमम Current सेम होता तो कंडक्शन पीरियड अगर डिफरेंट होता तो एवरेज Current डिफरेंट हो जाता। लेकिन हम लोग यहाँ पे एवरेज को सेम रखते हुए अगर कंडक्शन पीरियड को वेरी करवाते हैं तो मैक्सिमम Current डिफरेंट होगा, और मैक्सिमम Current अगर डिफरेंट होगा तो जंक्शन टेम्परेचर भी हमारा क्या होगा, डिफरेंट होगा। Of course junction temperature is determined by the maximum current. तो हम लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं कि अगर conduction period, okay, with the increasing conduction period, okay, with the increasing conduction period the average on state current का वैल्यू क्या होगा, सो डिक्रीज, वो घटना चाहिए, है ना। अगर ये हमारा जो है ये बढ़ रहा है तो बढ़ने के कारण हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं रफली I am by T, okay. अगर ये बढ़ रहा है टी टाइम, कंडक्शन टाइम, और अगर ये सेम है तो मैक्सिमम Current हमारा बढ़ेगा, इसको सेम होने के लिए बढ़ना होगा ना भाई, ओके। अगर ये बढ़ गया तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जंक्शन टेम्परेचर बढ़ जाएगा, जंक्शन टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो Thyristor हमारा क्या होगा, डैमेज हो जाएगा। इन that case हम लोग को कहने का सेंस ये है कि अगर ये बढ़ रहा है तो average average on state current का वैल्यू क्या होना चाहिए, घटना चाहिए। तो ये हो गया हमारा एवरेज ऑन स्टेट Current. हम लोग बात करेंगे R M S value of on state current, R M S है ना, R M S value of on state current, just तो R M S on state current, This one, यानी कि सिंपल हम लोग क्या बात कर सकते हैं, I T S M, okay sorry I R M S ना, I R M S, okay with the T value, average on state current. अब टी लिखो ना लिखो, टी लिखेंगे ओके तो ऑन स्टेट पता चलेगा, नहीं लिखेंगे आपको आर एम एस वैल्यू जो हम लोग बात करते हैं वो वर्किंग Current पे ही बात करते हैं, ओके ऑपरेटिंग Current पे ही बात करते हैं, ओके। तो अगर एक्चुअल वैल्यू, जो एक्चुअल हमारा फॉरवर्ड ऑन स्टेट Current है, एवरेज ऑन स्टेट Current है, actual average on state current का वैल्यू अगर उसकी स्पेसिफाइड वैल्यू से कम होता है, यानी कि जो उसका रेटिंग है उससे अगर एक्चुअल वैल्यू जो है, यानी कि ये जो actual I T A V का जो है एक्चुअल वैल्यू जो है, ओके, ये इसके रेटिंग से अगर कम हुआ, okay, then what happens, then what happens, okay, तब उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो है हीटिंग इफेक्टेड होगा या नहीं होगा। ऑफ कोर्स उसके कॉरेस्पॉन्डिंग क्या होगा, हीटिंग, हीटिंग इफेक्टेड होगा, और हीटिंग इफेक्ट जो है वहाँ पे एक्सेसिव हो सकता है, ओके। क्यों? यहाँ पे इसके कम होने का मतलब क्या है, ओके, कि हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि इसके कम होने या ज़्यादा होने से डजेंट मैटर, क्योंकि हीटिंग इफेक्ट जो डिपेंड करता है वो हमेशा आर एम एस वैल्यू पे ही डिपेंड करता है, ओके। यानी कि R M S value of current जो है they determine the heating effect, okay. जब वो हीटिंग इफेक्ट को डिटरमाइन करता है तो हम लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं कि जो आर एम एस वैल्यू है, ओके, वो भी मैक्सिमम जंक्शन टेम्परेचर के कॉरस्पॉन्डिंग जो है स्पेसिफाइड होना चाहिए। जो भी हम लोग आर एम एस का डेफिनेशन जानते हैं, R M S value of the current have the same definition, okay, for any device, that doesn't matter, so no any special definition is given for the R M S value of the current, okay. But maximum junction temperature के कॉरस्पॉन्डिंग ही स्पेसिफाइड होना चाहिए आपका क्या, R M S value of the on state current, है ना। अब हम लोग जो बात करेंगे नेक्स्ट इम्पल्स Current और surge Current, okay, just see. तो इम्पल्स और surge Current, I T S M, M for maximum, S for surge और टी फॉर ऑन स्टेट। यानी कि हम लोग बोल सकते हैं इम्पल्स और surge current is the maximum value of non repetitive on state current, okay. On state current यानी कि मैक्सिमम सर्ज Current, ओके, जो Thyristor अपने आप में विदस्टैंड कर सकता है, पॉजेस कर सकता है, धारण कर सकता है, ओके। तो जो भी ये जो I T S M का वैल्यू है, That is inversely proportional to the duration of surge, यानी कि सर्ज जितना ज़्यादा होगा, ओके, जितना ज़्यादा सर्ज होगा मैक्सिमम वैल्यू उतना ही कम होगा, okay, because it depends upon the area, okay. तो यहाँ पे जितना ज़्यादा ये सर्ज मान लेते हैं, ये सर्ज इतना देर हो रहा है, है ना, तो जित ये ड्यूरेशन घटा तो ये और ऊपर हो जाएगा, अगर ड्यूरेशन बढ़ गया तो ड्यूरेशन बढ़ गया तो ये, तो ये सर्ज का ड्यूरेशन है, ओके। तो अगर सर्ज का ड्यूरेशन हमारा जो है बढ़ता है then I T S M का वैल्यू क्या होगा, घटेगा। तो याद रखेंगे it is inversely proportional to the duration of surge, okay. Next हमारा क्या है, I square T rating, this one I square T rating जिसका यूनिट क्या है, एम्पियर स्क्वायर सेकेंड। याद रखेंगे आई स्क्वायर टी रेटिंग भी क्या है, ये maximum non repetitive instantaneous current है ना, ये भी आपका maximum non repetitive on state current है, यानी कि R M S value of current. But ये जो हमारा है, ओके, क्या आई स्क्वायर टी रेटिंग, वो कौन, इसमें जो Current हमारा फ्लो कर रहा है, जिसमें जो आई है हमारा, they are the maximum non repetitive instantaneous current, है ना। तो हम लोग यहाँ पे जो आई स्क्वायर टी देते हैं, आई स्क्वायर टी वो जितने टाइम के लिए, जितने टाइम के लिए Current फ्लो कर रहा है नॉन रिपीटेटिव वैल्यू, उसका एरिया के द्वारा, है ना, इंटीग्रेटेड ओवर the area, उसके एरिया के द्वारा हम लोग जो है आई स्क्वायर टी निकालते हैं। Now, now I square T है क्या, I square T corresponding to energy, हम लोग बोल सकते हैं ये एक तरह का एनर्जी है, ओके। ये जो रेटिंग है, this rating is given in terms of ampere square second. They specify the energy, okay, specify the energy, okay, uh, they जिसमें जो भी Thyristor है, जो भी डिवाइस है, that can absorb the energy for a short time after, sorry, before the fault is cleared. यानी कि कहीं भी अगर फॉल्ट आ रहा है, किसी तरह का एबनॉर्मल कंडीशंस हो रहा है, तो एबनॉर्मल कंडीशन क्लियर होने से पहले डिवाइस जितना एनर्जी अब्जॉर्ब कर रहा है, वो एनर्जी जो अब्जॉर्ब करेगा वो एम्पियर स्क्वायर सेकेंड के टर्म में अब्जॉर्ब करेगा, and that is the I square T rating. Then it is very essential for the thyristor to have the I square T rating कि फॉल्ट के पहले या फॉल्ट, सॉरी, फॉल्ट क्लियर होने से पहले जो है इसके पास कितना एनर्जी था जो डिवाइस अब्जॉर्ब कर लिया, क्योंकि ये अब्जॉर्ब करे तो रिलीज भी करेगा, है ना। तो हम लोग इसी का हम लोग आई स्क्वायर टी रेटिंग का बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा जो है वो है D I by D T rating, this one. जिस तरह से हम लोग वोल्टेज रेटिंग में हम लोग पढ़े D V by D T rating, उसी तरह से हमारा है D I by D T rating. Okay, same definition है वोल्टेज के जैसा। तो जिस तरह से हमारा D V by D T था, तो D V by D T क्या था भाई? It is the maximum, है ना, maximum allowable rate of rise of anode voltage. Okay, rate of rise of anode voltage maximum, यानी कि जो भी स्पेसिफाई वैल्यू था अगर उस वैल्यू से ज़्यादा हो जाए then वो जो वहाँ पे टेम्परेचर रेज करेगा बियॉन्ड the permissible limit होगा। ठीक उसी तरह D I by D T rating जो है, they specify the maximum rate of rise of anode current, okay, rate of rise of current, okay, which may raise the junction temperature, okay, यानी कि जंक्शन टेम्परेचर को ये बढ़ा सकता है बियॉन्ड, बियॉन्ड मतलब उसके आगे, बियॉन्ड the permissible limit, जो भी लिमिट परमिसिबल दिया गया, जो भी अलाउेबल है, उससे भी आगे जो है ये आपका D I by D T rating बढ़ा सकता है। कहाँ? ओके, जो भी उसका अपना जो है जंक्शन टेम्परेचर है उससे भी ज़्यादा। ओके, तो D I by D T rating भी हम लोग को पता होना चाहिए। तो इसका जो सेफ वैल्यू होता है वो 50 से लेके 50 टू 500 एम्पियर पर माइक्रो सेकेंड होता है, याद रखेंगे। ओके, 50 से लेके 500 एम्पियर पर सेकेंड। नेक्स्ट जो हमारा है, हम लोग इसको पहले रब कर लेते हैं इसको। अब नेक्स्ट जो हमारा है वो है मैक्सिमम और मिनिमम गेट Current. तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे किसका बात करते हैं, मिनिमम गेट Current का बात करते हैं। तो मिनिमम गेट Current क्या इंडिकेट करता है, they indicate the minimum value of gate current. Gate current का वो मिनिमम वैल्यू, ओके, जो सफिशियंट है Thyristor को टर्न ऑन करने में, यानी कि उससे ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, है ना। यानी कि Thyristor को टर्न ऑन करने में, Thyristor को ट्रिगर करने में, फायर करने में, ऑन करने में जितना गेट Current का मिनिमम वैल्यू जो है रिक्वायरमेंट है, that is called minimum gate current. Okay, अब ये मिनिमम गेट Current कौन डिटरमाइन करता है? मिनिमम गेट Current डिटरमाइन होता है rate of rise of anode current, यानी कि एनोड Current किस रेट से राइज कर रहा है। तो जितना ज़्यादा तेज़ी से राइज करेगा एनोड Current उतना कम वैल्यू लगेगा मिनिमम आपका, तो उतना कम वैल्यू लगेगा गेट Current का, है ना। Then minimum gate Current वही हो गया। अब यहाँ पे मैक्सिमम गेट Current क्या है भाई? तो मैक्सिमम गेट Current जो है ये इंडिकेट कर रहा है safe value of the gate current.
सेफ वैल्यू, यानी कि आप थायरिस्टर को टर्न ऑन करने में, ओके, ऐसा नहीं कि हम गेट को सप्लाई किए हुए हैं, गेट Current बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, ओके, और अपने सेफ वैल्यू से आगे निकल जाए। सेफ वैल्यू से आगे निकलने पे जो भी उसके कोरस्पॉन्डिंग पावर लॉस होगा वो Thyristor को डैमेज कर सकता है, है ना। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि मैक्सिमम गेट Current से कभी भी वैल्यू ज़्यादा नहीं होना चाहिए, because they indicate the safe gate current of the thyristor. Okay, तो ये हो गया आपका मैक्सिमम और मिनिमम गेट Current. तो ये आपका टोटल जो है छः रेटिंग था आपका Current रेटिंग। अब हम लोग इसमें क्या देखेंगे, पावर रेटिंग, जस्ट सी। और हमारा नेक्स्ट जो है वो है पावर रेटिंग। हम लोगों ने वोल्टेज रेटिंग देख लिया, Current रेटिंग देख लिया, तो पावर रेटिंग यहाँ पे क्या है? पावर रेटिंग यानी कि rate of dissipation of heat, यानी कि हीट के डिसिपेशन का रेट जो है, ओके, इस तरह से होना चाहिए, should be such that जो भी उसका जंक्शन टेम्परेचर है, जंक्शन टेम्परेचर जो होना चाहिए doesn't increase beyond their permissible limit, यानी कि जो भी उसका परमिसिबल वैल्यू है, जहाँ तक जंक्शन टेम्परेचर को परमिट किया गया है कि उसी वैल्यू तक रहना है, उस वैल्यू से ज़्यादा ना फ्लो कर जाए, ओके, तो रेट ऑफ हीट डिसिपेशन उतना ही होना चाहिए। ओके, यानी कि हीट डिसिपेशन करने का रेट जिसको हम दिखाएंगे हीट सिंक में, ओके, और माउंटिंग केसेस वगैरह में। ओके, don't worry, उसमें एक क्वेश्चंस भी निकालेंगे। तो यहाँ पे rate of dissipation of heat जो है डिटरमाइन हो गया, या इस तरह से होना चाहिए कि जंक्शन टेम्परेचर क्या होना चाहिए, ओके, इस junction temperature doesn't increase beyond their permissible value. तो यहाँ पे जो मैक्सिमम पावर रेटिंग है, यही कारण है कि so the maximum power rating have to be specified, यानी कि मैक्सिमम पावर रेटिंग का मैक्सिमम वैल्यू वो स्पेसिफाई होना चाहिए, सो that कि कभी भी जो है जंक्शन का टेम्परेचर या ओवरऑल Thyristor का टेम्परेचर जो है अपने नॉर्मल वैल्यू से ज़्यादा ना बढ़ जाए। क्योंकि अगर पावर रेटिंग हम लोग को पता होगा तो उससे ज़्यादा पावर वहाँ पे जो है डिसिपेट ही नहीं होगा या लॉस ही नहीं होगा। जब लॉस नहीं होगा तो नॉर्मल टेम्परेचर से उसका वैल्यू कभी जाएगा ही आगे नहीं। जब आगे नहीं जाएगा तो आपका क्या होगा, आपका Thyristor या डिवाइस जो है डैमेज होने से बच जाएगा। तो अब हम लोग यहाँ पे बात करें कि हीट जो जनरेट हो रहा है, ओके, ऑफकोर्स हीट डिसिपेट होगा तो उसके पहले जनरेट भी तो होना चाहिए ना, तो वह हीट कहाँ से जनरेट हो रहा है, ओके, then हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं the heat is generated, okay, due to various losses, okay, due to, due to various losses, वो कौन कौन सा लॉसेस है ये देख रहे हैं हम लोग, है ना। तो हम लोग इसमें डिफरेंट डिफरेंट लॉसेस देखते हैं, जिसमें हमारा पहला जो लॉसेस है वो है फॉरवर्ड Conduction loss. Okay, यानी कि जब हम लोग Thyristor को फॉरवर्ड बायस किया और वो कंडक्ट होने लगा तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग लॉसेस, तो कंडक्ट होने लगा यानी कि Thyristor ऑन स्टेट में है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग लॉसेस यानी कि जो भी आपका एवरेज फॉरवर्ड कंडक्शन लॉसेस होगा यहाँ पे, that is given by the product of on state voltage drop, है ना, जो भी ऑन स्टेट वोल्टेज हो रहा है V T into I T, simple. Okay, यानी कि product of the on state voltage and on state current. Okay, of course हम लोग जानते हैं कि जब हमारा Thyristor ऑन होता है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग क्या होगा, वोल्टेज ड्रॉप कम होता है। ओके, और जब Thyristor ऑन होता है तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो है Current ज़्यादा रहता है, है ना। तो वही दोनों का जो प्रोडक्ट होगा that is the forward conduction loss. Got it. अब ये जो लॉस है वो इंक्रीज होता है with the decrease in period, यानी कि ऑन स्टेट का पीरियड जितना कम होगा, ऑन स्टेट का पीरियड जितना कम होगा, ओके, उतना ही ज़्यादा जो है आपका लॉसेस बढ़ेगा। ओके, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा देर अगर ऑन रहा तो कम से कम लॉसेस होगा। ओके, तो हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं कि यहाँ पे एवरेज वैल्यू हो गया ये हमारा कंडक्शन लॉस, और जितना भी पूरे Thyristor में ओके जो भी लॉसेस हो रहा है उस लॉसेस का जो मेजर पार्ट है ये वही है फॉरवर्ड कंडक्शन लॉस। ओके, यानी कि ये लॉस जो है सारे लॉसेस में सबसे ज़्यादा है, तो ये लॉसेस को हम लोग सबसे कम से कम रखना चाहते हैं, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारा कंडक्शन टाइम होना चाहिए, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा हमारा पीरियड ऑफ कंडक्शन होना चाहिए, सो that कि हमारा लॉसेस कम से कम हो। नेक्स्ट हमारा है टर्न ऑन लॉसेस, है ना, टर्न ऑन लॉसेस। ओके, तीसरा है turn off losses, this one turn on, यानी कि जब हम लोग Thyristor को टर्न ऑन कर रहे हैं तब ऑफ कोर्स जब हम लोग डिवाइस को टर्न ऑन कर रहे हैं तो उसमें उसके क्रॉस वोल्टेज क्या होता है, ज़्यादा होता है, यानी कि जब हम लोग डिवाइस को ऑन करने का कोशिश कर रहे हैं तो उस प्रोसेस को हम लोग बात कर रहे हैं, टर्न ऑन प्रोसेस। ओके, तो during the turn on process voltage drop across the Thyristor वो क्या होता है, ज़्यादा होता है। ऑफकोर्स जैसे ये कंडक्ट हो जाता है तो सडनली जो वोल्टेज होता है वो क्या होता है, रिड्यूस कर जाता है ना। तो वोल्टेज ज़्यादा क्यों होता है? Because of reverse bias junction J two. Okay, तो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप जो है बहुत ज़्यादा होता है during the turn on. Okay, यानी कि ये लॉस जो है टर्न ऑन पीरियड में उसको भी कंसिडर करना होगा, है ना। तो एक हमारा टर्न ऑन लॉसेस हो गया। फिर तीसरा हमारा टर्न ऑफ लॉसेस है। टर्न ऑफ लॉसेस यानी कि जब हम लोग डिवाइस को जो है ऑन से ऑफ क्यों ले जा रहे हैं, आपको याद होगा जब ये ऑन था, ओके, तो जब हम लोग इसको ऑफ कर रहे हैं तो पहले Current जीरो हो रहा है, फिर हमारा मैक्सिमम हो रहा है रिवर्स Current लाइक that. तो आपको याद है कि with the same slope of D I by D T, उसी स्लोप से ये क्या होता है, रिवर्स में भी हमारा इंक्रीज करता है। ओके, तो टर्न ऑफ लॉसेस यानी कि during the rapid, during the rapid turn off, okay, तो उस, उस कंडीशन में क्या होता है कि जो रिवर्स रिकवरी Current है, ओके, या उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो है वोल्टेज है, उसका वैल्यू क्या होता है, हाई होता है। किसकी तरह? जो हमारा फॉरवर्ड एनोड Current है उसकी तरह। तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो है वहाँ पे भी एक लॉसेस होगा, that is called turn off losses. But हम लोग इस लॉसेस को कम रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक इंडक्टर को सीरीज में जोड़ देते हैं, एक इंडक्टर को ऐड कर देते हैं सर्किट में, सो that कि हमारा लॉसेस कम हो। क्यों? अगर लॉसेस हमारा कम होगा कैसे होगा, तो इंडक्टर को अगर आप ऐड कर देंगे तो इंडक्टर के कारण उसका स्लोप क्या होगा, घट जाएगा। तो स्लोप घट जाएगा तो अब जो ऐसे ही ऐसे घट रहा था अब ऐसे घटेगा, गॉट it. तो ऐसे घटेगा तो यहाँ पे एक आने वाले एक इंडक्टर को ऐड कर देते हैं सो that कि टर्न ऑफ के दौरान यानी कि ऑन से ऑफ करने के दौरान जो लॉसेस हो रहा है वो हमारा क्या हो, कम से कम लॉसेस हो, है ना। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट लॉसेस बात करेंगे फॉरवर्ड ब्लॉकिंग लॉसेस को हम रब। ओके, नेक्स्ट लॉसेस हमारा क्या है, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग लॉस, और उसके बाद नेक्स्ट जो हम लोग करेंगे रिवर्स ब्लॉकिंग लॉस। तो रिवर्स ब्लॉकिंग लॉस के हम लोग देखते हैं forward blocking loss. Forward blocking loss यानी कि जब हमारा Thyristor जो है ब्लॉकिंग स्टेट में, इस स्टेट में, तो इस स्टेट में वोल्टेज बहुत ज़्यादा, बट जो Current का वैल्यू है वो क्या है, वो लीकेज Current है, है ना। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये लॉसेज जो हो रहा है जब हम लोग फॉरवर्ड वोल्टेज अप्लाई करते हैं तब का बात है, यानी कि जब Thyristor ब्लॉकिंग मोड में है तब का बात है। तो ब्लॉकिंग मोड में वोल्टेज तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, लेकिन Current जो फ्लो करता है वो कौन सा Current होता है, वो लीकेज Current होता है, that is called forward leakage current. Okay, तो फॉरवर्ड लीकेज Current, तो फॉरवर्ड लीकेज Current का वैल्यू क्या है, कम है। तो यानी कि फॉरवर्ड लीकेज Current का वैल्यू कम है तो उस वोल्टेज को और अगर इस Current का वैल्यू जो है मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका वैल्यू क्या होगा, और कम होगा। ऑफकोर्स लीकेज Current को जो हम लोग मेजर करते हैं वो क्या होता है, micro ampere, nano ampere, okay. तो आप अगर उससे मल्टीप्लाई करें तो हमारा क्या होगा, लॉसेस तो हमारा मिली में ही आएगा, मिली वाट में। तो हम लोग फॉरवर्ड ब्लॉकिंग के कॉरस्पॉन्डिंग जो है लॉसेस, वो लॉसेस क्या होता है, बहुत कम वैल्यू का होता है, यानी कि स्मॉल वैल्यू होता है ना। तो नेक्स्ट हम लोग आप क्या देखेंगे, रिवर्स ब्लॉकिंग लॉस, है ना। तो ड्यूरिंग the reverse blocking, तो रिवर्स ब्लॉकिंग में भी क्या है भाई, ओके डायोड की तरह है, हम लोग वोल्टेज अप्लाई किए जा रहे हैं बट उस कंडीशन में भी Current हमारा क्या फ्लो कर रहा है, लीकेज Current. तो जैसा फॉरवर्ड ब्लॉकिंग में उसी तरह रिवर्स ब्लॉकिंग में है। फॉरवर्ड ब्लॉकिंग में भी बहुत ज़्यादा वोल्टेज दिए, Current का वैल्यू लीकेज हुआ, that is in micro ampere nano ampere, चूँकि अगर सिलिकॉन का बनाएंगे तो नैनो एम्पियर, है ना। उसी तरह रिवर्स में भी जो है वोल्टेज अब बढ़ाए जा रहे हैं आरबीडी तक, है ना, reverse breakdown voltage, okay, but current जो हो रहा है आपका वो क्या हो रहा है, ओके, लीकेज Current हो रहा है। तो इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होगा, वो वेरी स्मॉल होगा। तो रिवर्स ब्लॉकिंग लॉस, लॉस भी जो है उसका भी वैल्यू क्या होगा, कम से कम होगा। नेक्स्ट जो है हमारा वो है गेट पावर लॉस, है ना। तो गेट पावर लॉस यानी कि एफ हमारा हो गया गेट पावर लॉस। तो गेट पावर लॉस यानी कि हम लोग जो भी गेट वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं, ओके, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग गेट Current फ्लो करेगा, यानी कि गेट पावर लॉस यानी कि V G into I जी, है ना। तो V G into I जी, तो यहाँ पे इस लॉस को हम लोग बोल सकते हैं that is the product of gate voltage and gate current. लेकिन जितने सारे Thyristor सर्किट्स हैं, यानी कि वैसा सर्किट जहाँ Thyristor इस्तेमाल हो रहा है वहाँ पे गेट पल्स के रूप में दिया जाता है, है ना। वहाँ पे वो पल्स सिग्नल यूज़ करते हैं, यानी कि ट्रिगर करने के लिए पल्स सिग्नल यूज़ कर रहे हैं। तो पल्स सिग्नल यूज़ करने के कारण जो है वहाँ पे गेट पावर लॉस जो होता है उसका वैल्यू क्या होता है, बहुत कम होता है, बहुत कम होता है, then they are negligible. तो गेट पावर लॉस को जो है हम लोग नेग्लिजिबल करते हैं, okay, just because of pulse triggering, यानी कि हम लोग पल्स जब हम लोग अप्लाई करते हैं तो उस कंडीशन में पावर लॉस हमारा सबसे कम होता है, ओके। तो ये हो गया हमारा गेट पावर लॉस। तो ये हम लोग पावर रेटिंग बात किए जिसमें छः पावर रेटिंग था, okay, actually rate of heat dissipation जिसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो लॉसेस हो रहा था टोटल सिक्स लॉसेस हो गया, है ना। नेक्स्ट हम लोग अभी बात करेंगे टेम्परेचर रेटिंग, इसको रब करते हैं, ओके। तो टेम्परेचर रेटिंग में जो है हमारा सबसे पहले वो है जंक्शन टेम्परेचर।
अभी तक हम लोग जंक्शन टेम्परेचर का बात कर रहे थे हमेशा। ओके, तो यहाँ पे जंक्शन टेम्परेचर क्या है? जंक्शन टेम्परेचर ये डिटरमाइन करता है ओके क्या थायरिस्टर के एबिलिटी को कि वो प्रॉपरली और सेफली वर्क कर रहा है या नहीं। ओके, अगर वो सक्सेसफुली ऑपरेट हो गया यानी कि वो टेम्परेचर जो है वो अपने लिमिट में, गॉट it. यानी कि अगर जंक्शन टेम्परेचर जो अपने स्पेसिफाइड वैल्यू यानी कि जो भी वैल्यू दिया हुआ है उस वैल्यू से अगर उसका वैल्यू ज़्यादा हो गया तो थायरिस्टर जो है क्या होगा, वो कंडक्ट करना शुरू कर देगा even when the gate signal is not given. यानी कि अगर गेट सिग्नल नहीं भी दिया हुआ है तब उस कंडीशन में भी जो है अगर जंक्शन टेम्परेचर के स्पेसिफाइड वैल्यू से ज़्यादा अगर टेम्परेचर हो गया तो उस कंडीशन में वो अनवांटेड टर्न ऑन हो जाएगा, यानी कि नहीं चाहते हुए भी टर्न ऑन हो जाएगा। और ये बैड कंडीशन है किसी भी डिवाइस के लिए, है ना। Then junction temperature okay, ये डिटरमाइन क्या कर रहा है कि थायरिस्टर जो है सक्सेसफुली ऑपरेट हो गया या नहीं, प्रॉपरली ऑपरेट हो गया या नहीं। तो यहाँ पे जंक्शन टेम्परेचर पे जो डिपेंड करता है सबसे ज़्यादा वो है forward break over voltage, okay, thermal stability, turn off time, okay. तो ये सब सारा जो है याद रखेंगे, turn off time, thermal stability and forward break over voltage. इसी दरमियान में जो है सबसे ज़्यादा जो है टेम्परेचर इंक्रीज होता है। ओके, तो ये सब याद रखेंगे, ये तीन factor forward break over voltage और आपका टर्न ऑफ टाइम और thermal stability depends upon the junction temperature, है ना। नेक्स्ट हम लोग जो बात करेंगे वो है थर्मल रेसिस्टेंस। जस्ट तो ये जो थर्मल रेसिस्टेंस है हमारा, ओके, जिसको हम लोग आगे हीट सिंक में भी बात करेंगे, बीजेटी में भी हम लोग बात किए थे, I think आप लोग को याद होगा। अगर याद होगा तो थर्मल रेसिस्टेंस का डिफिनीशन भी पता होगा। Thermal resistance that is given as the difference in temperature difference divided by power dissipated, है ना। ओके, यही है थर्मल रेसिस्टेंस। ओके, तो यहाँ पे जो हीट डिसिपेशन हो रहा है किससे, जो सरफेस कूल हो रहा है। Okay, the heat dissipation from the cooling surface depends on the thermal resistance. Okay, यानी कि अगर थर्मल रेसिस्टेंस का वैल्यू जो है ज़्यादा होगा तो उस कंडीशन में डिसिपेशन का रेट क्या होगा, कम होगा। ओके, तो डिसिपेशन का रेट ज़्यादा ज़्यादा होने के लिए थर्मल रेसिस्टेंस का वैल्यू क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए। ओके, तो ऑफकोर्स हम लोग जानते हैं ओके कहीं भी Current है अपोजिट the resistance, जितना कम रेसिस्टेंस होता है उतना ज़्यादा Current होता है। ठीक उसी तरह यहाँ पे भी जो हम लोग बात कर रहे हैं, ओके, आ, जितना जैसे हम लोग इसको कोरिलेट कर सकते हैं, R equal to del V by I, ओके, तो Current ज़्यादा फ्लो करे उसके लिए रेसिस्टेंस कम होना चाहिए, तो पावर डिसिपेशन ज़्यादा होने के लिए थर्मल रेजिस्टेंस का वैल्यू क्या होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, है ना। इसका यूनिट क्या होता है, degree Celsius पर watt. Okay, don't worry, इसको हम लोग और डिटेल में करेंगे। नेक्स्ट हमारा जो है वो है turn on and turn off time specification. Okay, इसे रब करके लिखता हूँ। अब ये जो turn on and turn off time specifications है, ओके, तो इसका सिलेक्शन किस तरह से होता है, इसका सिलेक्शन डिपेंड करता है उस सर्किट पे, ओके, जो पार्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए बनाया गया है। ओके, तो पार्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए जो सर्किट बनाया गया उसमें कौन सा डिवाइस है। अगर वहाँ पे फास्ट स्विचिंग डिवाइसेस है, ओके, तो फास्ट स्विचिंग डिवाइस का turn on and turn off time जो होगा वो क्या होगा, कम होगा। ओके, अगर आपका स्लो स्विचिंग डिवाइस है, यानी कि धीरे धीरे आपका जिसका टर्न ऑन टाइम आपको फास्ट स्विचिंग यानी कि टर्न ऑन टाइम कम, ओके, स्विच जल्दी मतलब जल्दी ऑन से ऑफ हो या ना जल्दी ऑफ से ऑन होना, that is the fast switching device. तो आपको जल्दी होने का मतलब इसका टाइम क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। अगर स्लो डिवाइस है तो उसका वैल्यू क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। तो वो सिंपल डिपेंड करता है उस सर्किट पे, ओके, पर जो जिस ऑपरेशन के लिए, ओके, जो एप्लीकेशन हमारा जो है उसके लिए यूज़ कर रहे हैं और उस सर्किट में कौन सा डिवाइस है, है ना। तो हम लोग ये हम लोग टोटल रेटिंग पढ़ लिए, Current rating, power rating, temperature rating, turn on and turn off time specifications. Okay, हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में फिर हम लोग मिलते हैं, ओके, Thyristor प्रोटेक्शन के साथ। Okay, thank you.